Okay student of ninth class, देखिए ये जो आपके लिए मैंने क्वेश्चन करने जा रहा हूँ, ये जो है आपका NCERT Exemplar का क्वेश्चन है। ओके, क्वेश्चन नंबर 39 आप लोग देख सकते हो और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने सोचा इस क्वेश्चन को मैं आपको एक्सप्लेन करके बता दूं कि किस तरीके से इसको सॉल्व किया जाएगा। ओके, आपको आइडेंटिटी लर्न होगी इससे रिलेटेड, बट फिर भी इसको कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ बोला है find the value of. Okay, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार देख लीजिए। और यहाँ पर दोनों ही एक जैसे ही क्वेश्चन है, तो मैं इन दोनों को ही सॉल्व कर दूंगा। अगर आपको आता है तो आप खुद से भी सॉल्व करके देख लीजिए एक बार कि आपको इस पूरे की वैल्यू निकालनी है। बोला है ना find the value of this, इस पूरे की, ठीक है, इस पूरे की वैल्यू क्या होगी व्हेन आपको जब ये, ये इन्फॉर्मेशन दे रखी है कि x plus y is equal to minus four है। ध्यान से देखिए, मतलब कि इस चीज़ का आपको यूज़ करके, ओके, ये जो x plus y is equal to minus four है, इसका यूज़ करके आपको इस चीज़ की वैल्यू को निकालना है। क्लियर? सो जो गिवन है उसका हम यूज़ करेंगे। यहाँ पर आपको क्या दे रखा है, x plus y is equal to minus का फोर, ठीक है। मैं क्या करूँगा, क्यूबिंग बोथ साइड, ठीक है, cubing, uh, both side, both sides, तो क्या मिलेगा मुझे, x plus y का whole cube is equal to minus four का होल क्यूब। क्लियर? अब a plus b का होल क्यूब क्या होता है, आप लोगों को आइडेंटिटी पता होना चाहिए बिल्कुल अच्छे से। A plus b का होल क्यूब क्या होता है आपका, a cube plus b cube plus three a b और ब्रैकेट में ए प्लस बी, यही होती है। तो यही लगा देंगे हम यहाँ पर। सो इसको हम लिख देंगे यहाँ पर, अ, x cube plus y cube plus three x y और x plus y is equal to and four का, सॉरी माइनस फोर का क्यूब कितना होगा, माइनस का सिक्सटी फोर होगा। ओके, नाउ यहाँ देखिए फिर हो जाएगा आपका x cube plus y cube plus three x y, और यहाँ देखिए x प्लस वाई जो है आपका किसके बराबर, यहाँ पर देखिए माइनस फोर के बराबर, ये गिवन है हमको ऑलरेडी। तो हम इस पूरे x प्लस, अ, वाई की जगह हम क्या यूज़ कर सकते हैं, माइनस फोर यूज कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा आपका माइनस का sixty four. Now x cube plus y cube plus, देखिए फोर और थ्री मल्टीप्लाई होंगे और ये माइनस है और ये वाला प्लस है, तो फोर प्लस माइनस क्या होना चाहिए था यहाँ पर, आ, हमको यहाँ पे यूज़ करना है माइनस, तो प्लस माइनस माइनस और फोर थ्री जा कितना हो गया आपका ट्वेल्व हो गया, और x into y x y हो जाएगा आपका। ओके, अब ये जो माइनस का सिक्सटी फोर है इधर लाओगे आप इक्वल टू के, तो ट्रांसपोज करते ही हो जाएगा सिक्सटी फोर प्लस का और इज इक्वल टू ज़ीरो, यानी कि जो फाइनली हमको इसका जो रिज़ल्ट आया है, ठीक है, इसी की वैल्यू पूछी थी हमसे कि एक्स क्यूब, देखिए x cube y cube minus twelve x y plus sixty four क्या होगा, तो ये ज़ीरो के बराबर होगा, तो ज़ीरो हमारा इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ओके, इसी तरीके से यहाँ पर इसको मैं इरेज कर देता हूँ और क्वेश्चन नंबर सेकंड को बिल्कुल यही स्टेप्स फॉलो करने हैं। ओके, यहाँ पर आपको दे रखा है, ध्यान से देखिए, इसको मैं हटा देता हूँ, फॉर्मूला लिखे रहने दीजिए और इस क्वेश्चन को मैं आंसर को इरेज कर दिया। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर इसका हमको क्या करना है, आंसर निकालना है, ठीक है, तो क्या आने वाला है, और ये रिजल्ट हमको यूज करना है जो x is equal to y plus six, x is equal to two y plus six दे रखा है। तो अगर इस टू वाई को इधर लाएंगे इक्वल टू के, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ कि x minus two y is equal to six. Okay, two y को इधर ले आए इक्वल टू के। अब इसमें भी सेम वही क्यूबिंग बोथ साइड, तो हमको क्या मिलने वाला है, एक्स माइनस टू वाई का whole cube is equal to six का क्यूब। क्लियर। अब यहाँ पर लगाएंगे हम कौन सा, ए माइनस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला, ये होता है a cube minus b cube minus three a b और ब्रैकेट में ए, ए माइनस बी। क्लियर। तो लगाते जाओ, ये हो जाएगा आपका x cube minus two y का होल क्यूब कितना होता है, एट वाई का क्यूब हो जाएगा, ठीक है। फिर minus three into a, a मतलब ये एक्स और मल्टीप्लाई बी मतलब हो जाएगा टू वाई। क्लियर। और ब्रैकेट में लिखेंगे एक्स माइनस का टू वाई और इज इक्वल टू छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह, ठीक है, यहाँ तक clear. Next x cube x cube as it is रहेगा, eight y cube भी एज it is रहेगा और ये हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स। ओके, और x माइनस टू वाई की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, x माइनस टू वाई की जगह मैं लिख सकता हूँ छः, तो minus three into x into two y और multiply six is equal to दो सौ सोलह। बस एक्स क्यूब माइनस फिर एट वाई क्यूब, अब ये तीन दूनी के छः और सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, तो ये जाएगा minus thirty six x y, और ये जो इधर प्लस में है इधर आके क्या हो जाएगा माइनस का दो सौ सोलह और इज इक्वल टू जीरो। तो फाइनली हमें इसका आंसर भी मिल चुका है जो कि सेम है, आंसर इज़ जीरो कंप्लीट। तो मुझे लगा भाई N, N C E R T exemplar का क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट लग रहा था, इसलिए मैंने आपको ये एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। और भी है तो उसको भी मैं अभी समझाता हूँ, कुछ एक दो तीन चार क्वेश्चन और हैं, देखते हैं ज़रा तो उसको भी।
तो स्टूडेंट I hope आपको ये दोनों क्वेश्चन अच्छे से समझ आए हों। देखिए यहाँ पर ये भी N C E R T exemplar का है, जेन्युइन क्वेश्चन है, तो उम्मीद करता हूँ कि एग्ज़ाम में आ भी सकते हैं और नहीं भी आ सकते हैं, बट सीखने में आपके, आपको क्या जा रहा है, ठीक है, सीख सकते हैं। और पढ़ने वाले बच्चों पढ़ लीजिए, कोई बात नहीं। Show that P minus one, यानी कि हमको प्रूफ करना है एटीन क्वेश्चन देखिए कि पी माइनस वन जब भी फैक्टर की बात करता है, ठीक है, जब भी फैक्टर की बात करता है तो पूरा जो हमारा पॉलिनोमियल होता है, जो हमारा पूरा पॉलिनोमियल होता है वो क्या होता है, जीरो हो जाता है। यानी कि of P ten minus one, यानी कि जो हमारा पॉलिनोमियल है, ओके, अब यहाँ पर पी की जगह मैं यूज़ कर देता हूँ क्योंकि पी ऑलरेडी दिया हुआ है, तो इसकी जगह हम क्या यूज़ कर लेते हैं, फंक्शन ऑफ पी, ठीक है, इज इक्वल टू पी की पावर टेन माइनस वन, और पी माइनस वन फैक्टर है, P minus one is factor, factor of किसका, फंक्शन ऑफ पी का, ओके। तो अब p minus वन फैक्टर है तो p minus one इस पूरे पॉलिनोमियल को हम जीरो बना देगा, सो p की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। क्लियर। तो p की वैल्यू जब वन हो जाएगी तो हम यहाँ पर p की जगह वन पुट कर देंगे और ये हो जाएगा वन की पावर टेन माइनस वन, ठीक है। अब पी वन फैक्टर है, ओके, तो इस पूरा पॉलिनोमियल आपका जीरो हो जाएगा, जीरो और वन की पावर टेन कितना होता है, वन ही होता है, वन माइनस वन तो हमें जीरो मिल रहा है, यानी कि जीरो बराबर जीरो, तो ये तो हमारा फैक्टर हो गया। और हमको प्रूव करना है कि ये भी इसका फैक्टर होगा, यानी पी माइनस वन उसका ही फैक्टर होगा। तो हम यहाँ पर फंक्शन ऑफ पी बराबर पी की पावर इलेवन माइनस वन डाल के देख लेते हैं। फिर वैसे ही फंक्शन ऑफ वन, पी की वैल्यू वन और फिर यहाँ पर वन की पावर इलेवन माइनस वन, तो ये जीरो हमको दे देगा पूरा पॉलिनोमियल या फंक्शन जो भी हमारा, तो वन की पावर इलेवन वन ही होता है और वन माइनस वन फिर से वो जीरो हो जाएगा। तो ये हमने प्रूव कर दिया कि भाई पी, पी माइनस वन इसका भी फैक्टर होगा, पी पावर टेन माइनस वन और पी इलेवन माइनस वन का भी फैक्टर होगा। क्लियर। उसके बाद उन्नीसवां क्वेश्चन देखिए, nineteen, for what value of m, m की क्या वैल्यू होगी, आ, और ये पूरा आपका जो भी है क्यूबिक पॉलिनोमियल दे रखा है यहाँ पर, divisible by x plus two. अगर डिविजिबल की बात करता है it means वो भी फैक्टर की बात ही कर रहा है, तो चाहे वो डिविजिबल बोले चाहे वो फैक्टर बोले एक ही बात है। तो हम यहाँ लिखेंगे इस बार ये सॉल्यूशन नंबर देखिए यहाँ पर कर देता हूँ नाइनटीन, ओके। तो इसको थोड़ा सा इरेज भी कर देते हैं हम लोग, यहीं पे सारा क्वेश्चन कर देंगे। I hope आप लोगों ने देख ही लिया होगा। तो यहाँ से हटा के हम ये लिख देते हैं सॉल्यूशन नंबर नाइनटीन। तो यहाँ पर मैं इसको ऐसे लिख लेता हूँ, इस बार तो पॉलिनोमियल ऑफ फंक्शन में दे रखा है is equal to x cube minus two m x square plus sixteen. और क्या है डिविजिबल बाई, इससे पूरा डिविजिबल होगा एक्स प्लस टू से, यानी कि इसलिए x प्लस टू क्या है, is a factor of P x, तो फैक्टर होगा। सो x प्लस टू क्या होगा आपका, ज़ीरो बनाएगा, तो x की वैल्यू क्या देगा आपको, minus two. So put x की value minus two in the polynomial, minus two is equal to minus two का whole cube minus two m, फिर माइनस टू का स्क्वायर प्लस सिक्सटीन। ओके, अब ये ज़ीरो देगा तो ज़ीरो यहाँ बना देते हैं, माइनस टू का क्यूब कितना होता है एट माइनस का, और माइनस टू का स्क्वायर फोर एंड फोर टू जा एट, यानी कि minus eight m plus sixteen. Okay, so ये हो गया सोलह, सोलह में से आठ के आठ बचेगा और उधर जाएगा जीरो के इधर जाएगा तो माइनस एट हो जाएगा, इज इक्वल टू माइनस का एट एम, और ये कटेगा और आठ एकम आठ। सो एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से वन आ जाएगी, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। अब क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देख लेते हैं, ठीक है। बाकी ये तो मल्टीप्लाई वगैरह, मल्टीप्लाई प्लस वगैरह तो आपको उम्मीद करता हूँ कि आ ही रहा होगा कि किस तरीके से ब्रैकेट में चीज़ें सॉल्व होती है। ओके, अगर मैंने फास्ट किया है तो वीडियो को दोबारा प्ले बैक करके देख सकते हैं। तो हम इसको इरेज करते हैं और बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है ट्वेंटी, एक्स प्लस टू, यहाँ पर क्या बोला, एक्स प्लस टू क्या है आपका, फैक्टर है या डिविजिबल है, बात एक ही है। और ये आपको दे रखा है एक्स की पावर फाइव में। ओके, आपको ए की वैल्यू पता करनी है। सो यहाँ हम लिख लेते हैं polynomial of x is equal to what, x की power five minus four a square x cube, okay, plus two x plus two a plus three, ये पूरा है। फिर से बोल रखा है आ, आ, यहाँ पर, इसलिए कि x प्लस टू, इसलिए यहाँ मत लगाइए, तो यहाँ दिया हुआ है आपको x plus two is a, sorry, x plus two is a factor of P x, therefore x plus two a is equal to zero, so x is equal to minus two a. Okay, x, now solve it carefully, polynomial x की जगह माइनस टू ए पुट करेंगे। ओके, अब जहाँ जहाँ आपको x की वैल्यू दिख रही है वहाँ वहाँ माइनस टू ए डालते जाएंगे। फाइव माइनस फोर, ये ए स्क्वायर है, एक्स क्यूब है, माइनस टू ए का whole cube plus two into फिर माइनस टू ए और plus two a plus three. Okay, तो ये हमको डालने पे जीरो वैल्यू मिलनी चाहिए, तो यहाँ जीरो आ जाएगा। नाउ माइनस टू ए की पावर फाइव है तो ऑड पावर है तो माइनस रहेगा ही रहेगा, टू की पावर फाइव थर्टी टू होता है ए, और यहाँ पे क्यूब है तो माइनस रहेगा, एट हो जाएगा, और एट एट और फोर कितना हो जाएगा, एट फोर जो थर्टी टू, यानी कि और ये माइनस माइनस मिलके प्लस, यानी कि थर्टी टू और ये ए का स्क्वायर है और ए की क्यूब है, मल्टीप्लाई होगा तो थर्टी टू ए की पावर फाइव हो जाएगा, यहाँ पर भी माइनस थर्टी टू ए की पावर फाइव होगा, क्लियर। तो प्लस माइनस या फिर माइनस टू टू जो four a and this is plus two a already और ये प्लस थ्री, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर प्लस और माइनस सेम वैल्यूज़ हैं, कट जाएंगी, ये zero is equal to minus four plus two a, this is minus two a plus three. Now three को उधर ले जाओगे तो minus three is equal to minus two a, यहाँ से माइनस माइनस कैंसिल हो, a is equal to three upon two. So a की वैल्यू कितनी आ जाएगी, minus three by two. I hope आपको ये वाला भी क्वेश्चन अच्छा लगा हो। देखिए ये कुछ एग्जाम्पलर के हैं, जेन्युइन क्वेश्चन है और NCERT की बुक की ये समझ लीजिए एक तरह से, ओके। तो पेपर में आने की पूरी उम्मीद है, तो सीखने में कोई बुराई नहीं है, <clears throat> ठीक है। Okay, and move to next question, last question number है आपका twenty, so sorry twenty one. Find the value of m. So two x minus one is a factor, ठीक है। अब ये पॉलिनोमियल हम लिख लेते हैं यहाँ पर, पी एक्स बराबर एट एक्स की power four plus four x cube minus sixteen x square plus ten x plus m. बहुत ही ईजी होता है, ठीक है, एक बार आपको बस प्रैक्टिस होनी चाहिए। तो यहाँ लिख दीजिए, यहाँ पर two x minus one is a factor of P x. जब भी फैक्टर की बात होती है तो two x minus one is equal to zero होगा, सो एक्स की वैल्यू वन बाई टू यानी हाफ हो जाएगी, ठीक है। और हम इसको मिटा भी देते हैं। तो पुट कर दीजिए किसकी, पी की वैल्यू वन बाई टू, तो एट वन अपॉन टू की power four plus four one upon two का cube minus sixteen one by two whole square, okay, plus ten into one by two plus m. Okay, काफ़ी लेंदी चला गया, कोई बात नहीं, करना ही तो है सॉल्व। और इसको मिटाओ ज़रा। हम्म, तो ये ये तो हमको क्या देगा, जीरो देगा, जीरो इज इक्वल टू अब एट इंटू वन की पावर फोर वन और टू की power four sixteen plus four into one की पावर वन की पावर क्यूब वन और टू की power cube eight minus sixteen into one की पावर वन की स्क्वायर वन और टू की स्क्वायर फोर, और ये तो ऐसे ही कट जाएगा two five ten plus five plus m, ठीक है। और आठ एकम आठ, आठ दूनी की सोलह, चार एकम चार, चार दूनी सोलह और चार चौक सोलह, कट गया सारे। जीरो इज इक्वल टू ये बच गया आपका वन बाई टू प्लस ये भी आपका वन बाई टू ही बचा, और ये बचा माइनस का फोर अपॉन वन और प्लस फाइव अपॉन वन, और ये एम है, एम को उधर ले जाओ जीरो के इधर, तो ये हो जाएगा माइनस एम। नाउ एलसीएम, टू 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 वन का LCM two, one plus one and two four जा माइनस एट और प्लस टू फाइव जा टेन, ठीक है। So minus M is equal to one plus one two, one plus one two, two plus ten twelve, twelve minus eight यानी कि फोर, फोर अपॉन टू, टू से टू गया, टू टू जा फोर, सो एम की वैल्यू आ जाएगी माइनस का टू, ये हमारा आंसर बन जाएगा। देख लेना कहीं गलती तो नहीं है जल्दबाजी में सॉल्व करते हुए, but may be it is correct value, ठीक है। सो, इस तरीके से देखिए ये मैंने चार Important Questions भी बता दिया आपको जीरो से रिलेटेड कि फैक्टर है, डिविजिबल है, तो हमेशा आपको uh, क्योंकि बच्चे यहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं कि वैल्यू क्या डालें, तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट ये है आपको ये, ये पता होना चाहिए कि जो भी किसी का फैक्टर होता है उसको जीरो के बराबर रखते हैं और वैल्यूज़ निकाल लेते हैं। वैल्यूज़ निकाल के पूरा पॉलिनोमियल पुट कर देते हैं और वो पूरा पॉलिनोमियल आपका जीरो बन जाता है, ठीक है। ये होता है आपका फैक्टर थ्योरम। और ये दोनों मुझे लगा इंपॉर्टेंट होगा आप लोगों के लिए, तो ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही Important Questions के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.